ठीक है, पिछले कुछ लेक्चर में आप पहले ही देख चुके हैं। डबल डेल्टा पोटेंशियल पर आधारित सवाल कुछ सवाल हार्मोनिक ऑसिलेटर पर हैं। हर्माइट पॉलिनोमियल, इसलिए हम ऐसे सवाल को हर्माइट पॉलिनोमियल के आधार पर करेंगे जो हमने की थी, जैसे ए एक पार्टिकल में एक डायमेंशन पोटेंशियल वेल और कुछ लेक्चर में कुछ सवाल या कुछ चर्चा यहाँ इस संबंध में भी हो रही है। ए तीन डायमेंशनल बॉक्स में पार्टिकल। हम ए एक बहुत ही सरल अभ्यास से शुरू करेंगे, इसलिए पहला सवाल बहुत सरल है और आप केवल पीछे का दोहराते हुए हम पहले सेट को हल करना शुरू करेंगे जिसमें ए तीन सबसेट हैं और आपको इस सवाल का पता लगाना होगा कि ये सेट है या ये फंक्शन लिनियरली रूप से इंडिपेंडेंट या लिनियरली रूप से डिपेंडेंट है। पहली एक्सरसाइज की पहली प्रॉब्लम से आपको ए तीन फंक्शंस दिए गए हैं। F of x four है, g of x x cube है और h of x e raise to x है। यह पता करने के लिए कि क्या ये फंक्शंस या फंक्शंस का समूह लीनियरली इंडिपेंडेंट है या लीनियरली डिपेंडेंट है। कंडीशन जो इन फंक्शंस को संतुष्ट करनी है वह है a one f x f of x, a two g of x plus a three h of x शून्य के बराबर होना चाहिए। जैसे कि हमारे पास ए एक बराबर ए दो बराबर ए तीन बराबर जीरो है, तब हम इस सेट को लीनियरली रूप से इंडिपेंडेंट कहते हैं। यदि ए एक ए दो और ए तीन जीरो के बराबर नहीं है तो हमारे पास फंक्शन का एक सेट है जो लीनियरली डिपेंडेंट है। इसलिए यदि ए एक ए दो के बराबर नहीं है, ए तीन के बराबर नहीं है।
ज़ीरो के बराबर नहीं है। मेरे कहने का मतलब है कि ए एक ज़ीरो के बराबर नहीं है, ए दो ज़ीरो के बराबर नहीं है और ए तीन ज़ीरो के बराबर नहीं है। तब ये फंक्शंस या ये फंक्शंस के सेट लीनियरली डिपेंडेंट हैं। पहला उदाहरण, पहले उदाहरण से आप आसानी से देख सकते हैं कि अगर मैं इन फंक्शंस को सब्स्टिट्यूट करती हूँ तो मेरे पास ए एक गुना चार है तो चार ए एक प्लस ए दो एक्स क्यूब प्लस ए तीन ई रेस टू एक्स शून्य के बराबर है। यह ज़ीरो तभी होता है जब ए एक बराबर होता है, ए दो के बराबर होता है, ए तीन के बराबर ज़ीरो होता है। फंक्शन का यह सेट लीनियरली इंडिपेंडेंट है। ठीक है, दूसरे सवाल में आप देखेंगे कि यह बहुत आसान है। आप वही एक्सरसाइज दोहरा सकते हैं। ठीक है, पार्ट टू में या बी वन बी में हमारे पास है f of x x g of x की तरह, एक्स स्क्वायर की तरह, और यह है सॉरी और एच ऑफ एक्स है एक्स क्यूब की तरह। ठीक है, तो यह सेट लीनियरली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट है, जिसका हमें इसी तरह मूल्यांकन करना होगा कि आप ए एक एक्स एक plus a two x two plus a three x three को सब्सटीट्यूट करेंगे। यहाँ से यह देखा जा सकता है कि ये सेट, यह सेट फंक्शन का सेट लीनियरली इंडिपेंडेंट है, इसलिए जब ए एक ए दो के बराबर होता है तो ए तीन के बराबर होता है और यह ज़ीरो के बराबर होता है। यह तभी संभव है जब सभी टर्म्स ज़ीरो हो, जिसका अर्थ है कि लीनियरली इंडिपेंडेंट है। फिर यह सी पार्ट में से आप आसानी से जांच सकते हैं कि एफ एक्स जी एक्स तीन माइनस एक्स स्क्वायर है, sorry minus x minus x cube के लिए है, और एच एक्स है two x plus three square minus eight x cube. यह आपको यह जांचना होगा कि यह लीनियरली इंडिपेंडेंट है या नहीं, इसलिए अब मैं यहाँ क्या करती हूँ, फिर से।
मैं उस ट्रिक का उपयोग करूंगी जहां मैं इसे a एक f x a two g of x के रूप में फिर से लिखूंगी और a three h of x और ज़ीरो के बराबर है और कोएफिशिएंट ज्ञात करें ए वन, ए टू और ए थ्री। इसलिए आपको इन कोएफिशिएंट्स का पता लगाना होगा और यह जांचना होगा कि यह सेट लीनियरली इंडिपेंडेंट या लीनियरली डिपेंडेंट है, इसलिए इसे मैं आप सभी के लिए छोड़ती हूँ। इसे करने के लिए यह बहुत आसान है, आपको बस सब्स्टिट्यूट करना होगा f1, f2, f3 के लिए और आप इसे उस रूप में लिखते हैं जैसा हमने इसे a1 fx plus a2 g of x plus a3 h of x के रूप में लिखा था। यदि आप f, g और h के बीच कुछ संबंध पाते हैं तो यह लीनियरली डिपेंडेंट है। ठीक है, यह एक्सरसाइज का एक हिस्सा है जिसे आप कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं इस प्रश्न के दूसरे भाग पर। फिर से सवाल, हमने पहले भाग में क्या किया वे वैसे ही होंगी। हमने पहले भाग में क्या किया है, यहाँ कोऑर्डिनेट्स दिए गए हैं। पहला सवाल, आपके पास एक वेक्टर A है ऐसे और वेक्टर B है माइनस दो, तीन और ज़ीरो। आप इससे ही देख सकते हैं कि वेक्टर A माइनस तीन गुना वेक्टर B है। इसका अर्थ यह है कि यह ये वेक्टर है लिनियरली इंडिपेंडेंट, क्षमा करें लीनियरली डिपेंडेंट, चूंकि कोएफिशिएंट्स व्यक्तिगत रूप से ज़ीरो के बराबर नहीं है। यहाँ ए एक एक है और आपका ए दो तीन है। मुझे इसे दूसरी तरफ ले जाना है और मेरे पास ए एक प्लस थ्री है, ए प्लस थ्री बी ज़ीरो के बराबर है। अब बी भाग में हम फिर से जांच कर सकते हैं। बी भाग फिर से सरल है, जांच करने के लिए बहुत आसान है। यह ऐसे किया जा सकता है जीरो वन टू और सी है ज़ीरो ज़ीरो माइनस पाँच। अब मैं ए एक A plus A two B plus A three C लिखने के चरण को छोड़ देती हूँ। मैं इसे जल्दी से लिख सकती हूँ टू ए वन, ठीक, दूसरा टर्म होगा प्लस तीन ए एक।
प्लस ए दो, ठीक। और तीसरा टर्म ओके मत भूलना तो ये है, ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में है इसलिए x, y और z, इसलिए मुझे यहाँ लिखना चाहिए x cap, यह y cap है, प्लस अंतिम टर्म होगा माइनस ए एक प्लस से ए दो माइनस पाँच ए तीन एक्स वाई और जेड जेड कैप जीरो के बराबर। अब आपको इनको प्रत्येक कोएफिशिएंट को इक्वेट करना होगा ताकि हम ए पी और सी के वैल्यू की गणना कर सकें। यहाँ से यदि यह बराबर है, अगर ए वन शून्य के बराबर है, हम प्राप्त कर सकते हैं ए दो जो भी शून्य के बराबर है। और जब आप ए एक और ए दो को सब्स्टिट्यूट करते हैं, इसका मतलब यह होगा कि ए तीन भी जीरो है। इसका मतलब होगा कि ये वेक्टर लिनियरली रूप से इंडिपेंडेंट हैं, ठीक। तथा वही एक्सरसाइज अंतिम भाग अंतिम सवाल के लिए भी है। यह थोड़ा लंबा होगा लेकिन मुश्किल नहीं है, इसलिए आप इसे कोशिश सकते हैं। ए उसी तरह जैसे मैंने एक और दो किया था, एक, दो और तीन। बी है माइनस चार एक और सात, सी है जीरो दस ग्यारह और वेक्टर डी है चौदह तीन और माइनस चार। यह आप पता लगा सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि ये वेक्टर लिनियरली डिपेंडेंट और लिनियरली इंडिपेंडेंट है। यह एक अभ्यास है, इसे करने में कुछ स्टेप कुछ मिनट लगेंगे, इतना मुश्किल नहीं, ठीक। अभी हम सवालों के अगले सेट पर जाते हैं जो तीसरा सवाल है। सवाल तीन ए में मैं याद करती हूँ पहला ट्यूटोरियल जिसमें हमने गणना की थी टाइम पर डिपेंडेंट वेव फंक्शन की, ठीक है। इसलिए इस बार टाइम डिपेंडेंट वेव फंक्शन हमने केवल एक आयाम में एक पार्टिकल के लिए कैलकुलेट की थी। अब यहाँ फिर से आपको दिया गया है एक वेव फंक्शन जो टाइम इंडिपेंडेंट वेव फंक्शन है, क्योंकि मेरे पास साई एक्स जीरो है जो है A e raise to minus x square upon a square. अभी इसमें हम क्या करते हैं? ऐसा करने का एक तरीका यह है कि आप इसे टर्म्स में लिखें।
आप इसे मोमेंटम के संदर्भ में लिख सकते हैं, मोमेंटम रिप्रेजेंटेशन में, इसलिए मोमेंटम के टर्म्स में वेव फंक्शन मोमेंटम स्पेस के संदर्भ में जो है साई ऑफ पी ज़ीरो। यह आप कैसे प्राप्त करेंगे? हम प्राप्त करेंगे इसको लेकर Fourier transform psi x zero e raised to I p dot x dx। ठीक, तो कुछ नॉर्मलाइजेशन फैक्टर भी होंगे, अर्थात अगर मैं इसे एक डायमेंशन के लिए लिखती हूँ, मेरे पास है, तो एक डायमेंशन के लिए मेरे पास स्क्वायर रूट है टू पी एच क्रॉस का। अगर मैं इसे इसके लिए लिखती हूँ, थ्री डायमेंशन के लिए मैं इसे माइनस आई एच क्रॉस कर देती हूँ। इसलिए अब अगर हम इसे थ्री डायमेंशन में लिखते हैं तो हमारे पास होगा two p h cross the whole raise three by two और यह होगा पी डॉट आर। तो अब हम सब्सटीट्यूट करते हैं वेव फंक्शन एच क्रॉस के लिए और आपके पास यह इस तरह है minus I p dot x h cross d x. अब यहाँ आपने b s psi x zero के लिए सब्सटीट्यूट किया है और आप प्राप्त करते हैं यह टाइम। आप मोमेंटम स्पेस में वेव फंक्शन प्राप्त करते हैं। अब आपको इस टर्म का मूल्यांकन करना होगा जो है, आपको इसे कंप्लीट स्क्वायर के रूप में फिर से लिखना होगा। यह इसमें हम जोड़ते और घटाते हैं, तो मैं टर्म लिखूंगी। वह टर्म जिसे हम जोड़ेंगे और घटाएंगे वह होगा e raise to I p square a square upon h cross square. आपके पास दो का एक फैक्टर होगा यहाँ से आने पर। यह यह है, यह स्क्वायर टर्म है, यह एक प्रोडक्ट टर्म है और फिर एक स्क्वायर टर्म है। आपके पास यह फैक्टर होगा तथा आप इसे इस प्रकार लिखेंगे x by a minus p I p a upon h cross. मेरे पास एक फैक्टर होगा।
चार का। जब मैं स्क्वायर करूंगी दोनों को तो यह बन जाता है। यह मेरे पास है, ठीक है, मेरे पास ए dx है, ठीक। तो अब हमें इसे इंटीग्रेट करना होगा और आप एक अंतिम परिणाम प्राप्त करते हैं जैसा यह ए का यह फैक्टर इंटीग्रल से आता है और दो का एक फैक्टर और दो बाय एच का स्क्वायर रूट, दूसरा टर्म कैंसिल हो जाता है। यह वही है जो हमें मिलता है मोमेंटम स्पेस में वेव फंक्शन के एक पार्टिकल के लिए मिलता है। इसे याद रखें और फिर हम आगे क्या करेंगे, हम टाइम पर डिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन लिखेंगे, ठीक है, उस एक्सप्रेशन पर वापस आएंगे। इसलिए हम टाइम पर डिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन लिखेंगे इस रूप में I h cross del psi x x t upon del t. यह है, यह एनर्जी ऑपरेटर इक्वल है एच फाई एक्स टी के, ठीक। अभी मैं लिखूंगी time independent Schrodinger equation momentum space में यह दिखेगा del psi by del t. मेरे पास I H cross है, मेरे पास P T equal to H है। मैं लिख सकती हूँ एक ऑपरेटर के रूप में P square upon two M phi. अगर मैं फाई का उपयोग करती हूँ, हम थ्रू आउट फाई या साई का उपयोग करते हैं, कोई भी एक notation I h cross del phi by del t P square upon two M phi P T है, ठीक। अभी आइए इसे इस तरह लिखते हैं। सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन होगा फाई पी टी। आप आसानी से इसे I H cross को ले सकते हैं। तो मेरे पास है A h cross upstairs I, और आप प्राप्त कर सकते हैं एक्सप्रेशन पी। आपके पास है ए पी और आपके पास होगा एच क्रॉस और टू एम। यह होगा P square T square P square T upon दो एम एच क्रॉस।
ठीक। अभी कुछ कांस्टेंट टर्म के साथ तो जब मैं भागों द्वारा इंटीग्रेशन करती हूँ, यह मुझे यहाँ इंटीग्रेशन करना है। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स केवल इंटीग्रेशन हमें देगा फाई ऑफ टी टी को इस एक्सप्रेशन के रूप में। और याद रखें जब मैं इसे लेती हूँ तो मेरे पास माइनस साइन है, ठीक, और मेरे पास आई का फैक्टर है जो मैं छोड़ रही थी, I phi of P T B E raise to I P square T upon two M h cross की तरह। ठीक। अब t इक्वल शून्य पर मेरे पास क्या है? मुझे पी पी की वैल्यू पी शून्य के रूप में मिलती है और हमने अपने पिछले एक्सप्रेशन में पी या पाँच शून्य का मूल्यांकन किया है, इसलिए यह क्या है? यह हमारा था साई पी जीरो, जो कुछ भी नहीं है लेकिन जिसे मैंने यहाँ परिभाषित किया है। यह कुछ नहीं लेकिन साई पी एक्स है जिसे मैंने पहले से ही इवैल्यूएट किया है। अभी वेव फंक्शन मोमेंटम स्पेस में जो टाइम डिपेंडेंट वेव फंक्शन है मोमेंटम स्पेस में, यह a upon square root of two है। मैं सब्सटीट्यूट कर रही हूँ phi of P zero times के लिए। आपके पास है e raised to minus p square a square upon four h cross square e raised to minus I p square t upon two m h cross. अब मैंने मोमेंटम स्पेस में वेव फंक्शन प्राप्त किया है। उसी प्रकार हम फिर से लेंगे एक फोरियर ट्रांसफॉर्म पोजीशन स्पेस में वेव फंक्शन प्राप्त करने के लिए, तो साई ऑफ एक्स टी यह कुछ नहीं लेकिन फिर से मैं एक स्टेप छोड़ रही हूं जहां आपको इंटीग्रेट करना है। इससे मुझे क्या मिलता है? इंटीग्रल मैं बस लिखूंगी और फिर आपको इंटीग्रेट करना होगा phi P T e raise to phi p dot x upon h cross. ठीक, और यह मुझे इस तरह एक अंतिम एक्सप्रेशन देगा ए अपॉन दो का स्क्वायर रूट। और जब मैं इसे इंटीग्रेट करती हूँ, पूरी रेंज अंतिम एक्सप्रेशन जो मुझे मिलती है वह है।
मैं यहाँ लिखती हूँ, मेरे पास होगा, तो इससे हमें p square a square मिलेगा जो कि यह टर्म है। मेरे पास है यह term minus p square a square upon चार एच क्रॉस स्क्वायर और यह टर्म, इस टर्म को इंटीग्रेट करने पर हम फाइनली प्राप्त कर सकते हैं a square plus two i h cross t upon m. यह है एक्सप्रेशन टाइम्स आपके पास एडिशनल फैक्टर है एक्सपोनेंशियल का minus x square upon a square plus यह अपने आप एक्सपोनेंट में है two i h cross t y m. यह टाइम डिपेंडेंट वेव फंक्शन के लिए एक्सप्रेशन है। पहले हमने जो किया वह था, हमने पहले वेव फंक्शन को मोमेंटम स्पेस में लिखा। ए एक बार जब हम वेव फंक्शन प्राप्त कर लेते हैं मोमेंटम स्पेस में टाइम पर dependent wave function, time independent wave function, फिर हमने क्या किया? क्या हमने मोमेंटम स्पेस में टाइम इंडिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन लिखा था? आपको बहुत सारे इंटीग्रेशन करने होंगे जिसमें आप स्क्वायर को पूरा करते हैं और डेफिनिट इंटीग्रल का पता लगाते हैं, और फिर हम फिर से लेते हैं फोरियर ट्रांसफॉर्म, इसलिए हम मोमेंटम पोजीशन स्पेस से मोमेंटम स्पेस में जाते हैं। यह वेव फंक्शन की गणना करने का एक और तरीका है जो टाइम इंडिपेंडेंट है। टाइम इंडिपेंडेंट वेव फंक्शन से हम टाइम डिपेंडेंट वेव फंक्शन प्राप्त करते हैं। अगला सवाल है चौथा सवाल, इसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। इस सवाल में आपको एक पार्टिकल दिया जाता है जो एक डायमेंशन में घूम रहा है, हार्मोनिक ऑसिलेटर पोटेंशियल में जो है। हार्मोनिक ऑसिलेटर पोटेंशियल आपको दी गई है और पार्टिकल शुरू में ग्राउंड स्टेट में है तथा एक इनफाइनाइट पोटेंशियल बैरियर अचानक बन जाता है x equal to zero, x पर इक्वल टू ज़ीरो। वहाँ एक इनफाइनाइट पोटेंशियल, हम मान सकते हैं कि शून्य से कम x पर पोटेंशियल वेव फंक्शन होगा जो यहाँ है और पार्टिकल एक तरफ सीमित है ओरिजिन के, और वह पार्टिकल खोजने की प्रोबेबिलिटी है नए पोटेंशियल की ग्राउंड स्टेट में, तो वह प्रोबेबिलिटी क्या है कि।
अचानक से उत्पन्न होने वाले नए पोटेंशियल की ग्राउंड स्टेट में पार्टिकल के मिलने की प्रोबेबिलिटी क्या है। फिर हार्मोनिक ऑसिलेटर पोटेंशियल के सामान्यीकृत वेव फंक्शन आपको दिए गए हैं। यह सामान्यीकृत वेव फंक्शन है। फिर अल्फा और कुछ नहीं बल्कि स्क्वायर रूट है m omega on h cross का, और हर्मिट पॉलिनोमियल आपको दिया गया है जिसकी हमें इंटीग्रेशन करते समय आवश्यकता होगी। अब हम इसके साथ आरंभ करें। अब आपको जो दिया गया है वह मूल रूप से हम लिखते हैं सडेन एप्रोक्सीमेशन थ्योरम द्वारा हम कह सकते हैं कि वेव फंक्शन के लिए पार्टिकल में एक वेव फंक्शन इस अचानक से बने इनफाइनाइट बैरियर पोटेंशियल के साथ न बदले या नहीं बदलता है, हालांकि वेव फंक्शन वही रहेगा और नया वेव फंक्शन आप इसे इस रूप में देख सकते हैं। मैं बोलूंगी यह साई वन प्राइम होगा। नया वेव फंक्शन जो है साई वन जो अब बन जाएगा psi one x divided by square root of two factor one by root two है। नॉर्मलाइजेशन फैक्टर। अब वेव फंक्शन नए का वेव फंक्शन या नया वेव फंक्शन और कुछ नहीं है, पुराना वेव फंक्शन है जिसे सामान्यीकृत किया जाता है, इसलिए वेव फंक्शन समान रहता है। और देखते हैं कि क्या होता है इस नए वेव फंक्शन के लिए ग्राउंड स्टेट में पार्टिकल खोजने की प्रोबेबिलिटी प्रोबेबिलिटी और एक और बात जिस पर हमें ध्यान देना चाहिए कि यह wave function x greater than zero के लिए ट्रू है तथा ज़ीरो से कम x के लिए हमारा वेव फंक्शन शून्य है, क्योंकि पोटेंशियल या इनफाइनाइट पोटेंशियल अचानक x इक्वल टू ज़ीरो पर बनता है। X इक्वल टू ज़ीरो पर इनफाइनाइट पोटेंशियल बनाया जाता है, तो ज़ीरो से कम x के लिए वेव फंक्शन ज़ीरो होगा और इसलिए प्रोबेबिलिटी।
of finding particle के मिलने की प्रोबेबिलिटी। पार्टिकल को पता करने की प्रोबेबिलिटी ग्राउंड स्टेट में नए पोटेंशियल के साथ होने वाला है। तो जनरल तौर पर हम प्रोबेबिलिटी कैसे लिखते हैं? यह होगा प्रोबेबिलिटी इसके द्वारा दिया जाएगा psi one prime over psi naught whole square. इसलिए बल्कि दूसरी तरफ हम लिख सकते हैं साई को इस तरह साई वन प्राइम, ठीक है, और इंटीग्रेशन जीरो से इन्फिनिटी तक है। अभी आप हम जानते हैं कि साई नॉट क्या है और हम जानते हैं कि साई वन प्राइम क्या है। आपको वेव फंक्शन दिया गया जो सामान्यीकृत है। तो अब मैं पहले इस साई वन प्राइम को लिखती हूँ। साई के टर्म्स में यह साई अपॉन रूट टू है, ठीक, और हमारे पास जीरो टू इन्फिनिटी सब स्क्वायर है। अब जब मैं साई नॉट और साई वन के पूरे एक्सप्रेशन को फिर से लिखती हूँ, दिए गए एक्सप्रेशन से हमें क्या प्राप्त होता है? वन बाई रूट टू टाइम्स मेरे पास है alpha by square root of pi. यह इसके लिए है, यह साई नॉट के लिए है। तो जब साई नॉट मेरे पास यहाँ यह एक्सप्रेशन है जहां मेरे पास साई नॉट होगा alpha two raise to zero that is one, तो मेरे पास है alpha upon square root of pi raise to the square root of alpha into root pi e raise to minus alpha x square upon two H naught और एच वन साई होगा alpha upon two pi by N. इसलिए अभी इसे कंटिन्यू रखें। इसके साथ ही हमारे पास होगा e raise to minus alpha square x square by two.
मेरे पास होगा h naught alpha x, ठीक है, और दूसरे एक्सप्रेशन में फिर से अल्फा होगा। यह पावर जाएगी तो मेरे पास है मल्टीप्लाई बाय ए का इंटीग्रल है शून्य से इन्फिनिटी तक, और मैं यहाँ सिर्फ लिखती हूँ अल्फा अपॉन पाई का square root whole raise to half e raise to minus alpha square x square by two तथा मेरे पास यहाँ दो का फैक्टर है और यहाँ होगा एच वन अल्फा एक्स। अभी इसे सिंप्लीफाई करने के लिए इस पूरी चीज को dx से मल्टीप्लाइड करना होगा। ठीक, मैंने सभी जगह पर रखा। अब हमें इसे और सरल बनाने की आवश्यकता है। यहाँ हम देख सकते हैं कि x square alpha square x square integral का यह भाग भी सिंप्लीफाई होगा और आपके पास बचेगा स्क्वायर रूट। यहाँ पूरा स्क्वायर है, ठीक, यह होल स्क्वायर है, इसलिए जब आप इसे निकालेंगे तो आपके पास होगा अल्फा स्क्वायर। तो मैं अभी चार पाई टर्म बाहर निकालूंगी। यह पूरा स्क्वायर, यह दो है और यह दो पाई है, इसलिए मेरे पास है चार पाई और मेरे पास होगा e raised to minus alpha square x square. मेरे पास एक अल्फा स्क्वायर टर्म है h naught और h1, ओके dx। अब याद रखें h naught of alpha x इस केस में वन होगा और h1 alpha x two alpha x होगा। जब हम इसको सब्स्टिट्यूट करते हैं तो मुझे प्राप्त होगा फोर पाई जीरो से इन्फिनिटी तक, और फिर हमारे पास होगा e raised to minus alpha square x square. फिर हमारे पास है पिछले से, ओह सॉरी, यहाँ हमारे पास केवल एक अल्फा था, एक अल्फा h1 से पिक किया गया था, तो यहाँ h naught है वन, h1 है टू अल्फा x, मेरे पास है टू अल्फा x dx और मेरे पास पहले से एक अल्फा था। ठीक, यह होगा फोर पाई जीरो से इन्फिनिटी तक, और फिर इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, मैं इसे लिख सकती हूँ स्टैंडर्ड फॉर्म में। आप बस केवल सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं alpha square x square equal to कोई t, और यह मुझे देगा e raise to minus t d t, या बस यह कुछ नहीं है, बस एक होगा प्रोबेबिलिटी।
है वन बाई फोर पाई। अभी यह दूसरा था, यह चौथा सवाल था हर्मिट पॉलिनोमियल्स पर। और अब हम इस ट्यूटोरियल सेशन को समाप्त करते हुए एक बहुत ही सरल सवाल पर चर्चा करते हैं जो कि मुझे लगता है आसान है, लेकिन आइए इसे करते हैं। इसे कई मेथड से किया जा सकता है और मैं इस सवाल को करने के लिए इसे अप्लाई करूंगी। तो psi plus phi the whole square का नॉर्म क्या होगा, मैं इसे कैसे लिखूंगी? मैं इसे इस प्रकार लिख सकती हूँ, psi plus phi psi plus phi। मैं यह नॉर्म लिख सकती हूँ इस तरह, psi plus phi। ठीक है, मैं psi plus phi के नॉर्म स्क्वायर को ऐसे लिख रही हूँ। अभी इस एसोसिएटिव प्रॉपर्टी का हम उपयोग करते हैं। यह और कुछ नहीं होगा बल्कि psi on psi phi on phi plus cross terms. यह प्लस, ठीक। अभी यहाँ से आप देख सकते हैं कि यह हमेशा ज़ीरो से बड़ा होगा। हम जानते हैं नॉर्म से एक वेक्टर का नॉर्म हमेशा ज़ीरो सॉरी ज़ीरो से बड़ा होता है। अभी हमें इन दोनों को देखना होगा, क्या वे समान हैं। आइए हम कॉशी श्वार्ज़ इनइक्वालिटी अप्लाई करते हैं। तो कॉशी श्वार्ज़ इनइक्वालिटी से हम क्या जानते हैं? हम जानते हैं कि साई ऑन फाई जो कोई भी वेक्टर है आने पर इसको दिया गया है। ठीक है, तो यह नॉर्म हमेशा norm of psi norm of phi से कम है। इसका उपयोग करके हम फिर लिख सकते हैं साई। ठीक, मेरे पास है साई स्क्वायर। यह कुछ भी नहीं है लेकिन मैं इस प्रकार लिख सकती हूँ फाई स्क्वायर जो है, मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ psi square plus phi square plus two.
psi times phi. जब मैं यह कर रही हूँ, यह इससे कम या बराबर होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं सब्स्टिट्यूट कर रही हूँ साई ऑन फाई और फाई ऑन साई के लिए यह और कुछ नहीं होगा। Psi plus norm of phi the whole square, जो अनुमान लगाएगा कि रिजल्ट हमेशा इंडिविजुअल वेक्टर से कम या उसके बराबर है। ओके, अब मुझे लगता है कि हम यहाँ रुक सकते हैं और हमारे पास इस आधार पर और ट्यूटोरियल सवाल होंगी। आगे लीनियर वेक्टर स्पेस के बारे में सीखेंगे और अगले क्लास में लीनियर वेक्टर स्पेस पर आधारित अधिक रोचक सवालों पर चर्चा की जाएगी। वे ज़्यादातर गणित के सवालों की तरह ही हैं और आपको इन्हें करने में मज़ा आएगा। और लेक्चर आपको गणित भाग क्वांटम मैकेनिक्स के साथ गणित भाग की प्रासंगिकता की जानकारी देंगे। अभी के लिए इतना ही, बाद में मिलते हैं।